नमस्कार बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। अगर आप Rajasthan board कक्षा 10 के विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको Rajasthan board कक्षा 10 Hindi का जो आपके 25 अप्रैल को पेपर होने वाला है, कंप्लीट पेपर इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। यदि आपने ये पेपर एग्जाम से पहले अच्छे से तैयार कर लिया तो आप Hindi के पेपर में 80 में से 80 नंबर का जो स्कोर है वो आराम से कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं माध्यमिक परीक्षा 2022 और Hindi का ये आपके संपूर्ण पेपर है। और समय है वो आपको Hindi के पेपर में इस बार दो घंटे 45 मिनट का समय मिलने वाला है और कुल पूर्णांक है आपके 80। तो 80 में से 80 नंबर का स्कोर जिन बच्चों को करना है वो इस वीडियो को कंप्लीट देखना है और इस पेपर को एग्जाम से पहले अच्छे से तैयार करना है। और पेपर को हल करने से पहले परीक्षार्थियों के लिए जो सामान्य निर्देश हैं, इन निर्देश को आपको ज़रूर पढ़ना है। और यहाँ पर सबसे पहले आपको पेपर में खंड ए दिया गया है और खंड ए में प्रश्न संख्या एक है आपकी कि निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यानी सबसे पहले आपको प्रश्न संख्या एक में आपको ये गद्यांश दिया गया है जो आपको अच्छे से पढ़ना है कि स्वामी जी के साथ वे हिमालय की पैदल यात्रा पर निकली। मार्ग में पटना, वाराणसी, लखनऊ, पंजाब में रावलपिंडी, बारामूला होते हुए वे कश्मीर पहुंचे। तो ये जो आपको गद्यांश दिया गया है, इस गद्यांश को आपको कंप्लीट अच्छे से पढ़ना है। और इस गद्यांश में उसके बाद जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं सारे क्वेश्चन आपको उत्तर लिखने हैं, यानी सही उत्तर आपको लिखने हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। तो इस गद्यांश का जो शीर्षक है वो आपको बताना है। और दूसरा प्रश्न है कि भगिनी निवेदिता को यात्रा के दौरान क्या-क्या देखने व समझने का अवसर मिला, वो बातें आपको इसमें लिखनी है। और तीसरा प्रश्न है कि यात्रा में लौटते समय कहाँ से कहाँ पहुँचे। और उसके बाद में गए ऑप्शन में क्वेश्चन है आपके कि यह यात्रा उनके आगामी जीवन की तैयारी थी, ऐसा किसके लिए कहा गया है। तो इसमें पहला ऑप्शन आपको दिया गया है कि भगिनी निवेदिता के लिए, और दूसरा है रामकृष्ण परमहंस के लिए, और तीसरा ऑप्शन है आपके शंकराचार्य के लिए, और द में आपको दिया गया है महात्मा बुद्ध के लिए। तो इसका जो भी राइट, इसका जो भी उत्तर आपको सही लगता है, जो भी ऑप्शन आपका सही है वो आपको बताना है। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके इसमें कि जीवन का सर्वोच्च लक्ष्य माना गया है। तो ए में आपको भक्ति करना, ब में आनंद प्राप्त करना, स में आत्मा का मोक्ष व जगत हित और द में जीवन में प्रसिद्धि प्राप्त करना। तो इसका भी जो उत्तर आपको सही लगता है, जो ऑप्शन आपको सही लगता है वो आपको लिखना है। बाद सेकंड क्वेश्चन है आपके कि निम्नलिखित काव्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यानी ये काव्यांश आपको दिया गया है, इस काव्यांश को आपको अच्छे से पढ़ना है और इस काव्यांश में जितने भी आपको क्वेश्चन दिए गए हैं सही क्वेश्चन आपको इन सभी क्वेश्चन के उत्तर आपको लिखने हैं। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है कि उपयुक्त उपयुक्त काव्यांश का उचित शीर्षक लिखिए। और दूसरा प्रश्न है कि भारत में कौन लोक हितैषी लोग हुए हैं, उनके नाम लिखिए। और तीसरा प्रश्न है कि भारत के महान कवियों के नाम लिखिए। तो भारत के जो महान कवि हैं उनके आपको नाम लिखने हैं। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके कि निष्पक्ष शब्द का अर्थ है। तो ए में आपके पक्षपात रहित, ब में प्रेम रहित, स में परंपरा रहित और द में आपके हित चाहने वाले। तो इसका जो भी उत्तर आपको सही लगता है वो आपको बताना है। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके कि भाई है उसका पर्यायवाची शब्द है वो बताना है आपको। तो ए में भ्रांता, ब में आपके जामाता और स में नकुल और द में आपके दामाद। तो इसका जो भी उत्तर सही है वो आपको इसमें बताना है। और अथवा में भी आपको एक काव्यांश दिया गया है, अगर आपको वो काव्यांश नहीं आ रहा है तो आप ये वाला भी कर सकते हैं। और इसके अंदर भी आपको क्वेश्चन दिए गए हैं, तो इन क्वेश्चंस को भी आपको अच्छे से याद करना है। उसके बाद खंड ब दिया गया है और खंड ब में प्रश्न संख्या तीन है आपके कि दिए गए दिए गए संकेत बिंदुओं के आधार पर निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर लगभग 150 शब्दों में निबंध लिखिए। पहला है आपकी कि हमारा आदर्श विद्यालय, और इसके अंदर जो आपको पॉइंट दिए गए हैं इन पॉइंट को फॉलो करके ही वो निबंध है वो आपको लिखना है। और उसके बाद दूसरा निबंध है आपके मेरा प्रिय खेल है आपके मेरा प्रिय त्योहार। और उसके बाद नेक्स्ट है आपके आंखों देखे मेले का वर्णन। तो जो भी निबंध आपको अच्छे से आता है आपको वही निबंध करना है। और उसके बाद प्रश्न संख्या चार है आपके कि समय को हेमंत मानकर राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय सूर्यपुर के प्रधान प्रधानाध्यापक को एक प्रार्थना पत्र लिखिए जिसमें विद्यालय के पुस्तकालय हेतु ज्ञानवर्धक पुस्तकें मंगवाई जाने के लिए निवेदन किया गया हो। और इसके अथवा में भी आपको दिया गया है, अगर आपको ये प्रार्थना पत्र नहीं आ रहा है तो आप ये वाला क्वेश्चन भी कर सकते हैं कि समय को दृष्टि वर्मा मानते हुए अपने पिताजी को एक पत्र लिखिए जिसमें भरतपुर व आगरा भ्रमण के बारे में बताया गया हो। तो ये पत्र आप कर सकते हैं। और उसके बाद प्रश्न संख्या पाँच है आपकी। प्रश्न संख्या पाँच में आपको क्वेश्चन दिया गया है कि निर्देश निर्देशानुसार प्रश्नों के उत्तर लिखिए।
और इसमें पहला प्रश्न है कि हाथी धीरे धीरे चलता है, वाक्य में क्रिया विशेषण आपको लिखना है। और दूसरा प्रश्न है कि देवेंद्र पुस्तक पढ़ रहा है, वाक्य में क्रिया लिखनी है, यानी वाक्य में क्रिया आपको लिखनी है, यानी कौन सी क्रिया होगी आपकी। और उसके बाद नेक्स्ट है आपके कि निम्नलिखित वाक्यों में अकर्मक क्रिया है, यानी यहाँ पर आपको चार वाक्य दिए गए हैं, कौन से में अकर्मक क्रिया है वो आपको बतानी है। तो पहला वाक्य है कि घोड़ा दौड़ता है, दूसरा है छात्र पुस्तक पढ़ता है, माताजी खाना बनाती है और अदिति खेल केला खाती है। तो ये चार वाक्य हैं, इनमें कौन से में अकर्मक क्रिया है वो आपको बता। के बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संयुक्त वाक्य किसे कहते हैं, परिभाषा लिखते हुए उदाहरण लिखिए, यानी संयुक्त वाक्य की आपको परिभाषा लिखनी है और इसका उदाहरण लिखना है। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए, यानी ईद का चांद होना इस मुहावरे का आपको अर्थ लिखना है और वाक्य में प्रयोग भी करना है। और नेक्स्ट है आपके कि एक पंथ दो काज लोकोक्ति का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो एक पंथ दो काज इस लोकोक्ति का अर्थ लिखना है और वाक्य में प्रयोग करना है। उसके बाद नेक्स्ट है आपके, जिसमें पहला क्वेश्चन है कि उपमा अलंकार की परिभाषा लिखते हुए एक उदाहरण लिखिए। और दूसरा प्रश्न है कि घर शब्द के दो पर्यायवाची शब्द लिखिए। और उसके बाद नेक्स्ट है आपके खंड से, और खंड से में आपको प्रश्न संख्या छः दिया गया है कि निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो ये काव्यांश आपको दिया गया है, इस काव्यांश को आपको अच्छे से पढ़ना है और इस काव्यांश में आपको दो क्वेश्चन दिए गए हैं, दोनों प्रश्नों के आपको उत्तर लिखने हैं। तो उपयुक्त काव्यांश में कौन कौन किसे कह रहा है यह आपको बताना है। और दूसरा है कि काव्यांश में गोपियों के दुख को अपने शब्दों में लिखिए। और इसके अथवा में भी आपको एक काव्यांश दिया गया है, अगर आपको वो काव्यांश नहीं आ रहा है तो आप ये वाला भी कर सकते हैं। उसके बाद प्रश्न संख्या सात है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन के उत्तर लिखिए, यानी तीन प्रश्नों के आपको उत्तर लिखने हैं। इसमें पहला है कि माँ को अपनी बेटी अंतिम पूंजी क्यों लग रही थी। और दूसरा प्रश्न है कि बच्चे की दंतुरित मुस्कान का कवि के मन पर क्या प्रभाव पड़ता है। और तीसरा प्रश्न है कि चांदनी रात के सौंदर्य को अपने शब्दों में लिखिए। और नेक्स्ट है कि सीवन को उधेड़ कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की, इस पंक्ति का आपको भाव स्पष्ट करना है। तो इसमें आपको टोटल चार क्वेश्चन दिए गए हैं, आपको तीन क्वेश्चन के उत्तर लिखने हैं। और उसके बाद प्रश्न संख्या आठ है कि निम्नलिखित काव्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर नीचे जो क्वेश्चन दिए गए हैं, प्रश्न दिए गए हैं, उनके उत्तर लिखने हैं। तो ये काव्यांश है जो आपको अच्छे से पढ़ना है और इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, सभी प्रश्नों के उत्तर आपको लिखने हैं। इसमें पहला है कि लड़की अभी कैसी थी और दूसरा है कि उसको किसका आभास होता था, उसे क्या क्या बा, बाचना नहीं आता था और वह कैसी पाठिका थी। प्रस्तुत काव्यांश संदेश है वो आपको स्पष्ट करना है। और अथवा में भी आपको दे रखा है, ये वाला भी आप कर सकते हैं। और उसके बाद प्रश्न संख्या नौ है कि निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो ये आपको गद्यांश दिया गया है और इस गद्यांश में आपको दो क्वेश्चन दिए गए हैं, लेखिका की माँ की क्या विशेषता थी और दूसरा है लेखिका की माँ लेखिका की आदर्श क्यों नहीं बन सकी। तो इन दोनों प्रश्नों के आपको सही उत्तर बताने हैं। और इसके अथवा में भी आपको एक गद्यांश दिया गया है, अगर आप ये गद्यांश करना चाहते हैं तो ये वाला भी कर सकते हैं। उसके बाद प्रश्न संख्या दस है आपके कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला है कि फादर बुल्के की उपस्थिति देवदार की छाया क्यों जे, क्यों जैसी लगती थी। और दूसरा है लेखिका मन्नू भंडारी के व्यक्तित्व पर किन व्यक्तियों का प्रभाव पड़ा। और तीसरा है कि तब की शिक्षा प्रणाली और अब की शिक्षा प्रणाली में क्या अंतर है। आप ये कैसे कह सकते हैं कि बिस्मिल्लाह खां मिली जुली संस्कृति के प्रतीक थे। और उसके बाद प्रश्न संख्या ग्यारह है आपकी कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो के उत्तर लिखिए। तो इनमें आपको तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, आपको केवल दो क्वेश्चन के उत्तर लिखने हैं। और उसके बाद खंड द, और खंड द में प्रश्न संख्या बारह है कि हमारी आज़ादी की लड़ाई में समाज के उपेक्षित माने जाने वाले वर्ग का योगदान भी कम नहीं रहा। कहानी में ऐसे लोगों के योगदान को लेखक ने किस प्रकार उबारा है वो आपको बताना है। और अथवा में है कि अयोग्य जी एक सच्चा लेखन किसे मानते हैं वो बताना है आपको। और प्रश्न संख्या तेरह है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं दो के उत्तर आपको लिखने हैं। पहला है कि दुलारी की चारित्रिक विशेषताएं लिखिए और दूसरा है हिरोशिमा पर कविता लिखते समय लेखक की मन स्थिति क्या थी। और तीसरा है कि गंगटोक को मेहन मेहनत कस बादशाहों का शहर क्यों कहा गया है। तो ये कंप्लीट पेपर आपको एग्जाम से पहले अच्छे से आपको तैयार करना है।